हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत फाइलेरियासिस, फाइलेरिया, बुचेरिया बैंक्रॉफ्टिल यानी हाथी पांव। यदि पैर आपका मोटा होते होते और इतना मोटा हो जाए कि हाथी के समान आपका दिखाई देने लगे पैर, तो इसे आप हाथी पांव के नाम से जानते हैं। कुछ फोटो आपको हम दिखा रहे हैं, इससे आपको मालूम पड़ जाएगा कि फाइलेरिया कितने टाइप का हो सकते हैं। आप देखते चले, फाइलेरियासिस का सारा हर मरीज में अलग अलग तरीके का सिम्टम आता है, लक्षण आता है। इसमें फाइलेरिया के मरीज को आप देख सकते हैं कितने तरीके से उनका पैर इसमें सूजा रहता है, फूला रहता है और आपको किस तरह से इफेक्ट को डाल सकता है। इसको अगर हम खोल दें तो खुल नहीं रहा है पिक्चर, ऐसे खुल गया, आकर देख लीजिए। और ये कितना खतरनाक हो सकता है। इन सभी बीमारियों से बचने के लिए फाइलेरिया का चाहे कोई भी टाइप हो और इसका जड़ मूल से नाश करने के लिए क्या उपाय हो सकता है और इसका उपचार आप एलोपैथिक विधि से यदि आप लेना चाहते हैं, कराना चाहते हैं तो उसे आराम हो सकता है, लेकिन असंभव है। तो फाइलेरिया आप देख सकते हैं माता जी का ये। तो फाइलेरिया अनेक तरीके का कम बेसी होता है, कम हो सकता है किसी का, किसी का बहुत ज़्यादा सीरियस पोजीशन में रहता है, ऑपरेशन भी काम नहीं आता है। केरला के प्रसिद्ध जगह पर इलाज कराने जाते हैं, उसके बाद भी आपको निराशा हाथ लगती है। यानी हेट्राजन, बेनोसाइड फोर्ट, एल्बेंडाजोल, फ्लोरोसिड का इंजेक्शन, यानी आप हर प्रकार का आप डॉक्टर का प्रयोग कर लिए हैं, छोटे डॉक्टर से लेकर बड़े डॉक्टर तक, जो जहां बताया वहां पर गए और इस समस्या का समाधान नहीं हो पा रहा है। तो हम ऐसे मरीज जो निराश हो गए हैं उनके लिए बहुत खुशखबरी वाला हम आपको समाचार देते हैं और यह विश्वास दिलाते हैं कि फाइलेरिया चाहे कितना भी पुराना क्यों ना हो, आसानी से तो ठीक नहीं होता है, थोड़ा इसमें धैर्यपूर्वक इलाज करने के बाद में ज़रूर ठीक होता है। ज़्यादातर आप कोई भी यूट्यूब में जाइएगा, सर्च करिएगा तो ज़्यादातर डॉक्टर यही आपको बताएंगे कि फाइलेरिया एक असाध्य बीमारी है, लेकिन इसमें कोई सच्चाई नहीं है। फाइलेरिया 100% ठीक होने वाला बीमारी है। और हमारा GSMP clinic and news channel पर आप लिखिएगा छियासठ साल पुराना filaria GSMP clinic and news channel YouTube में जाकर सर्च करिएगा तो हम वहाँ पर लाइव किए हुए हैं, लाइव किए हुए हैं कि किस प्रकार से मरीज 100% ठीक हो जाते हैं। और कनाडा तक दवा लोग लेकर के जाते हैं, वो अपना कठिनाई बताते हैं। जब वो लोग किसी दिन उन लोगों को भी कभी चैनल के माध्यम से हम उनका चेहरा आपको दिखाई, आपको दिखाएंगे तो अब आपको समझ में आएगा कि कितना कठिन फाइलेरिया भी रंजीता कौर जी हैं, वो पंजाबी महिला हैं, उनको कितना दिक्कत था और हमारा दवा ले रही हैं, उनको बहुत फ़ायदा है। किसी के दवा से जल्दी फ़ायदा नहीं होता था। तो फाइलेरियासिस सबसे पहले इसके लक्षण क्या है, लक्षण पर गौर करें कि आप घर बैठे फाइलेरिया को कैसे पहचान जाएंगे कि कौन ये क्या है। ज़्यादातर जांच में निगेटिव आता है, फिर भी पैर फूला रहता है। ऐसे मोटा मोटी एक बात जान लीजिए कि फाइलेरिया का सटीक जांच अभी कोई भी नहीं निकला है। भले जांच कराने के लिए लोग जांच कराते हैं, जांच पर नहीं जाइए, अपने तकलीफ पर जाइए। माइक्रोफाइलेरिया की वजह से कई लोग लड़के विदेश में नहीं जा पाते हैं, माइक्रोफाइलेरिया पॉजिटिव हो जाता है उनका, लेकिन वो भी नेगेटिव हो जाएगा इलाज से। हम तो छोटे बच्चे का तेरह साल का भी ठीक किया, जिसका ऑपरेशन का डेट भी पड़ा हुआ है, वो बिल्कुल आज ठीक है। अब वो मरीज कहाँ पर है उसको पता करना पड़ेगा। उस समय में ना यूट्यूब चैनल था और ना इस तरह से लाइव को दिखाने का कोई माध्यम था, केवल रिकॉर्ड में था। तो फाइलेरिया, फाइलेरिया पर हमारा वीडियो पहले नहीं आता था।
फाइलेरिया हम जानते थे कि इलाज से आसानी से ठीक हो जाता है, ये कोई गंभीर बीमारी नहीं है। लेकिन फाइलेरिया का एक मरीज आए, 80 साल के बुजुर्ग वो व्यक्ति थे, उनका उनका उन्नीस सौ सत्तावन से फाइलेरिया था और 2018-19 में उनका फाइलेरिया ठीक हुआ, यानी छियासठ साल छियासठ साल पुराना फाइलेरिया उनका मात्र तीन महीने में ठीक हो गया था। पैर उनका बहुत ज़्यादा तो नहीं फूला था। तब वो ये बात हमें कम मालूम चली, हमारे इलाज करने के बाद वो चार साल के बाद में अपने भतीजे को लेकर के हमारे क्लिनिक पर आए और बोले कि मेरा छियासठ साल फाइलेरिया डॉक्टर साहब के दवा से, मैंने मैंने मेरे दवा से ठीक हो गया है। तो उन्होंने भतीजे को लाया। उसका बहुत मोटा पैर, बहुत ज़्यादा मोटा पैर था, वो भी ठीक हुआ और वो विदेश में लोग चला गया। तो हमने मात्र एक वीडियो डाला था फाइलेरिया पर, चूँकि हम यूनिक केस, ये हमारे जीवन के लिए यूनिक केस था। हमारे अनुसार फाइलेरिया कोई गंभीर बीमारी था ही नहीं, लोग आते थे आसानी से हम ठीक कर देते थे फाइलेरिया के मरीज को। लेकिन मेरे लिए विशेष क्या था, छियासठ साल पुराना, छियासठ साल पुराना फाइलेरिया ठीक करना एक बहुत बड़ा चीज़ होता है। दो साल, चार साल, पाँच साल पुराने फाइलेरिया तो कितने ठीक हुए होंगे, उसका हमने कभी जिक्र भी नहीं किया। आइए हम इसको मेरिट भी नहीं मानते थे, फाइलेरिया ठीक हो जाता था। लेकिन हमने जब छियासठ साल पुराना, छियासठ साल पुराना जब हमने एक चाचा जी का बुजुर्ग व्यक्ति थे, उनका जब ठीक हुआ और उनका हमने लाइव किया, लाइव में 300 से ज़्यादा लोगों ने देखा और वो मुझे ऐसे मरीज हमसे संपर्क करना शुरू कर दिए। कई लड़कियां ऐसे हैं जो अविवाहित हैं, लड़के भी अविवाहित हैं, जिनका विवाह शादी भी फाइलेरिया के कारण नहीं हो पा रहा है। हम और इसके अंदर गहराई में चले गए, जाते गए जाते गए, तो हमने देखा अरे फाइलेरिया भी एक खतरनाक और असाध्य बीमारी जैसा ये लोग लेकर आ रहे हैं, उनका फाइलेरिया ठीक नहीं हो पा रहा है।
और पैर इतना मोटा इतना मोटा कि हाथी भी फेल हो जाए। हाथी का पैर तो थोड़ा देखने में ठीक ठाक लगता है, हाथी से भी मोटा मोटा पैर, हाइड्रोसिल बड़ा। हम तो कहे कि ऐसे मरीजों पर शोध और रिसर्च हमारा जारी रहेगा। ये हम इलाज का तरीका, ये हमारे पिताजी स्वर्गीय डॉक्टर जनकदेव सिंह जी थे, वो इलाज करते थे, उनसे हमने कुछ ही सीखा और अपने पढ़ाई के माध्यम से इसका इलाज करने का ढंग सीखा। आज मरीज आए थे, उनसे उन्होंने उनसे हमने पूछा कि आपका विश्वास कैसे हुआ, आप कैसे जानते हैं हमें, तो आपको चैनल से तो हम जानते हैं। तो अधिकतर लोगों ने कहा कि असाध्य बीमारी है, ठीक नहीं होता है, लेकिन आपका चैनल देखने के बाद में हमें विश्वास हो गया कि ये बीमारी जड़ से समाप्त हो जाता है। हो सकता है कि किसी किसी का बीमारी शुरू में कंट्रोल ना हो, लेकिन किसी किसी में दवा बदलनी पड़ती है। कोई कोई बीमारी जो फाइलेरिया का इतना मोटा पैर है, अब एक माह में आप चाहेंगे कि फ़ायदा दिखाई दे, तो ऐसे मोटे पैर में एक माह में फ़ायदा नज़र नहीं आता है। इस तरह के जो काफ़ी मोटे पैर हो गए हैं, उसको एक से चार महीना केवल कंट्रोल करने में लगता है। फाइलेरिया एक प्रकार के विशेष मच्छर के काटने से होता है और मच्छरदानी मस्किटो नेट का हमेशा प्रयोग आपको करनी चाहिए। और हर हाल में खाना पीना जो है स्ट्रॉन्ग अपनी रखनी चाहिए। शरीर का जो प्रतिरोधी क्षमता ठीक रहता है तो दवा सटीक काम करता है। फाइलेरिया के मरीज को कभी भी फ्रिज का पानी प्रयोग नहीं करनी चाहिए, बरसाती पानी से बचनी चाहिए। ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ठंड पानी से या ठंडे मौसम से भी आपको बचनी चाहिए। फाइलेरिया का लक्षण हम बताते हैं कि इसका कोई सटीक जांच नहीं है, तो लक्षण से आप समझ सकते हैं कि फाइलेरिया को पकड़ना, फाइलेरिया को जानना कितना आसान है। जब आपका, जब पैर, जब दिन में जब आप चलना शुरू करते हैं तो शाम तक पैर आपका धीरे-धीरे मोटा होते जाता है, धीरे-धीरे मोटा होते जाता है और रात में नहीं बढ़ेगा। क्या होगा? रात में नहीं बढ़ेगा। अपने बेड, बेड से पैर लटका कर यदि बैठ जाए या कुर्सी से पैर लटका कर बैठ जाए तो ये फूल जाता है।
कई जगह पर तो सरकारी अस्पताल के दवा फ्री में मिल रहा है, बटा रहा है, लेकिन कोई समस्या का समाधान नहीं हो पा रहा है। बीमारी जस का तस बना हुआ है। फाइलेरिया एक पैर में हो सकता है। ज़्यादातर मरीज का, ज़्यादातर मरीज का हमने देखा है कि एक पैर ही फूलता है, लेकिन इसमें भी उतनी सच्चाई नहीं है। बहुत सारे लोगों का दोनों पैर फूला रहता है। और इस बीमारी को अगर पैर से ऊपर देखिएगा तो पुरुष है तो पुरुष है तो उनका हाइड्रोसील स्क्रोटम में सूजन आ जाता है, बढ़ जाता है। स्क्रोटम में सूजन होने के कारण आपका यौन क्षमता, सेक्स पावर में भारी कमी होते हुए देखा गया है। और किसी का पैर तक ही सीमित रहता है और पैर जिसका तक सीमित रहता है उसमें भी इन्फेक्शन लग जाता है और काफ़ी खुजली होता है और खुजली के कारण आपका और पैर मोटा होते जाता है। बाद में घाव बना लेगा और उसमें से पानी मवाद आना शुरू हो जाता है। तो चाहे आपका कितना भी दिन का पुराना क्यों ना हो, पैर से पानी आ रहा हो, मवाद आ रहा हो तो ज़रूर ठीक होगा। कई लोग अगुता कर, घबरा कर ऑपरेशन करवा डाले, जिसके कारण उनकी डेथ हो गई, मौत हो गई। कोई भी काम जरूर करे आप तो मच्छर से हमेशा सावधान रहे। मच्छर आपको लगातार पैर में काटेगा तो ज़रूर आपको बीमारी हो जाएगा। उससे बचने के लिए तरह तरह का आज मार्केट में क्रीम आ गए हैं, तेल आ गए हैं। बचाव के लिए कुछ ना कुछ आपको करना पड़ेगा। अब इसे अगर स्त्री है, लेडीज हैं, तो उनके छाती में गिल्टी आ सकता है और उससे भी आगे बढ़ जाएगा तो आपके आँख को रेड कर देगा, यानी लाल कर देगा। और इससे आगे बढ़ेगा फाइलेरिया तो बुखार आना शुरू होगा। बुखार के साथ चमड़े का बीमारी, खुजली के साथ लाल लाल दाने के साथ अटैक करेगा। और जब फीवर आएगा आपका पैर ज़्यादा फूल जाएगा। और उसके बाद में आपको क्या होगा, पूरे शरीर में, बदन में दर्द रहने लगेगा। और उससे बढ़ेगा तो फाइलेरिया क्या करेगा, जब फीवर आएगा उस समय में आपको भारी उल्टी होना शुरू हो जाएगा। उल्टी को रोकना भी हमारी प्राथमिकता रहती है, बुखार को भी नियंत्रण करना हमारी प्राथमिकता रहती है।
इसका शुरू में ही उपचार चल जाए तो बेहतरीन है, अच्छा है। जितना आप लेट करिएगा पैर उतना ही मोटा आपका होते चला जाएगा और काफ़ी इन्फेक्शन बढ़ जाएगा। बहुत सारे मरीजों का एस्नोफिलिया यानी खांसी भी इसमें रहता है। और जब फाइलेरिया का अटैक होगा आपके शरीर पर तो लगता है कि लोग भूत खिलाने लगता है, लगेगा भूत खिलाने। तो पैर में तो होता ही है, पैर एक पैर में सूज सूज सकता है, आपका स्वेलिंग हो सकता है। और यदि हाथ पर, हाथ भी किसी किसी का हाथ ही फूल जाता है अचानक अचानक हाथ किसी का फूल जाता है तो कई डॉक्टर हार्ट के बीमारी का इलाज करने लगते हैं और आपका काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च हो जाएगा। यदि हाथ फूल जाए तो एक डॉक्टर कह दे कि हार्ट का बीमारी हो गया है तो एक डॉक्टर पर भरोसा नहीं करे, दूसरे से पूछे, तीसरे से पूछे, घबराए नहीं, इसे बिल्कुल ना घबराए। हाथ फूला है, एक हाथ फूले, किसी किसी का दोनों हाथ भी फूल सकता है, ये भी देखा गया है। तो फाइलेरिया की वजह से हाथ आपका फूल सकता है। और क्या हो सकता है आप गेस करिए, आपको तो याद हो गया होगा। जब मेरा वीडियो आप रोज़ देखते हैं तो अगला सिम्टम बताइएगा क्या छूट रहा है। दूध की तरह पेशाब होना। दूध के तरह यदि आपका पेशाब हो रहा है तो इस पर लोग ध्यान नहीं देते हैं, ये भी फाइलेरिया का ही लक्षण है। भूल कर भी Pepsi, Coca Cola, cold drink का प्रयोग न करें। इसमें दही केला का प्रयोग न करें, दूध का प्रयोग आप कर सकते हैं। कोई कोई को मछली खाने से ये बीमारी बढ़ जाता है। मीट उसके बदला में प्रयोग कर सकते हैं। इसमें गर्म चीज़ आपको फ़ायदा करेगा ज़्यादा और ज़्यादा ठंड जो है वो हानि करेगा। इसमें आपको शरीर के ताकत के लिए काजू किशमिश का आप प्रयोग कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपको भारी कमजोरी लगे तो ड्राई फ्रूट का प्रयोग करिए। तो हम क्यों कहते हैं, कोई भी बात हम पूरे ईमानदारी और सच्चाई के साथ हम बताते हैं। फाइलेरिया बहुत लोगों को यदि हम इलाज करें तो किसी किसी को पाँच दिन, किसी को सात दिन, किसी को पंद्रह दिन में फ़ायदा समझ में आने लगता है और किसी किसी को एक महीने तक भी फ़ायदा नज़र नहीं आता है। यदि पैर आपका बहुत ज़्यादा मोटा हो गया है, उसमें आपको फ़ायदा भी किया है तो आपको मालूम नहीं चलेगा। जब दो महीना से ऊपर दवा चलेगा, ज़्यादा कुछ घटेगा, तब आपको और हमको फ़ायदा मालूम चलेगा।
यदि धैर्यपूर्वक इलाज किया जाएगा तो निश्चित रूप से आपका फाइलेरिया 100 परसेंट ठीक होके रहेगा। इसमें घबराएंगे, डॉक्टर पर डॉक्टर चेंज करेंगे तो हेट्राजन, बेनोसाइड फोर्ट, एल्बेंडाजोल के सिवा आपको फ्लोरसिड का इंजेक्शन इससे ज़्यादा आपको कोई देगा ही नहीं। और ये बीमारी पुराना हो जाएगा तो आपके पैर को काफ़ी डैमेज कर सकता है। यदि आप तेल लगाने का शौकीन हैं सिंपल में बीमारी का, तो आप फिलारिन ऑयल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं तत्काल आराम के लिए। लेकिन बीमारी को जड़ से समाप्त करने के लिए आपको इलाज लेनी पड़ती है, ट्रीटमेंट लेनी पड़ती है। यदि आपको फाइलेरिया संबंधी यदि आपको किसी भी प्रकार का जानकारी यदि आपको चाहिए तो बिल्कुल मुफ्त में आपको जानकारी उपलब्ध कराया जाता है। और आपको यदि विश्वास होगा तो आप डायरेक्ट क्लिनिक पर आकर के अपनी, अपना इलाज करवा सकते हैं, अथवा घर बैठे यदि छपरा जिला बिहार से आप बहुत ज़्यादा दूर हैं तभी चिंता करने की बात नहीं है। आप ऑनलाइन घर बैठे पैर का फोटो भेज करके व्हाट्सएप करके आप अपनी समस्या का समाधान ले सकते हैं। ऑनलाइन आप दवा मंगा सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन दवा मंगाना चाहते हैं या फ्री में सलाह आप लेना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप नोट कर लीजिए, nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप हमारा राय ले सकते हैं, वो भी बिल्कुल एकदम फ्री मुफ्त में। पहले आप हाई लिखिए, हेलो लिखिए, अपना नाम लिखिए, अपना एड्रेस लिखिए, समस्या क्या है वो लिखिए, या डायरेक्ट आप फोटो भेज दीजिए तो हम समझ जाएंगे। हाई लिख करके सीधे फोटो डाल दीजिए, हमें समझ में आ जाता है कि आपका क्या तकलीफ़ है, कौन सी बीमारी है। तो यदि आप थक हार गए हैं तो फाइलेरिया तो हम जितना देखते हैं लगभग सब लोग को फ़ायदा हो ही जाता है। किसी किसी का फ़ायदा ना हो तो उसमें दवा चेंज करने का ऑप्शन है, अथवा हमको उस पर विचार करनी पड़ती है कि आपका फाइलेरिया क्यों नहीं ठीक हो रहा है। आपके लक्षण के अनुसार दिमाग लगाने के बाद में, सोचने के बाद में सॉल्यूशन ज़रूर आ जाता है। तो फाइलेरिया के मरीज छियासठ साल पुराना जब ठीक हो गए हैं तो आप समझ सकते हैं कि 10, 20, 50 साल, 4 साल, 2 साल का तो ठीक होने में कोई दिक्कत ही नहीं आनी चाहिए।
तो यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना बिल्कुल ना भूलेंगे। यदि आप प्रश्न आप आप ज़रूर यदि व्हाट्सएप करते हैं, हर प्रश्न का जवाब आपको ज़िम्मेदारी के साथ दिया जाता है। फ़ोन भी करेंगे तो कभी कभार ना उठे वो अलग बात है, लेकिन आपको मिस कॉल पर भी कॉल बैक किया जा सकता है। और यूट्यूबर की तरह नहीं कि आप कुछ सवाल कर रहे हैं, क्वेश्चन कर रहे हैं तो आपका जवाब नहीं दिया जाएगा। नहीं, हर लोगों का, हर आदमी का जीवन बहुमूल्य है। यदि एक बार जीवन आपका चला जाए तो वो व्यक्ति फिर कभी लौट करके नहीं आता है। आपके परिजन इसके लिए हमेशा रोते रहते हैं, बिलखते रहते हैं, चिंतित रहते हैं। जीवन को बचा लेना बहुत ही महत्वपूर्ण है। सब लोग का जान प्यारा होता है। हर संतान अपने माँ बाप का प्यारा और लाडला होता है। समय रहते सही से उपचार किया जाए तो निश्चित रूप से आपके फाइलेरिया को ठीक किया जा सकता है और आपका जान बचाया जा सकता है। और होने वाले शादी विवाह में दिक्कत आ रहा है फाइलेरिया की वजह से, वो भी नहीं आएगा। कमेंट में लिखिएगा कि आपको विश्वास हो रहा है कि नहीं कि फाइलेरिया हंड्रेड परसेंट ठीक होता है। यदि आपको विश्वास नहीं हो पा रहा है तो क्यों नहीं हो पा रहा है, जबकि हमारे पास प्रमाण है, वीडियो है, लाइव किया गया है, और आप क्या चाहते हैं प्रमाण के रूप में? ये इलाज है, जादू मंत्र तो है नहीं, आए और जादू कर देंगे ठीक हो जाएगा, लेकिन धैर्यपूर्वक रहिएगा तो निश्चित रूप से आपका बीमारी ठीक होगा। फैसला आपको करना है कि विश्वास हम पर कर रहे हैं अथवा न कर रहे हैं। विश्वास नहीं भी करेंगे तो कोई बात नहीं, विश्वास करते हैं तभी भी कोई बात नहीं। आपका समस्या है, आप डॉक्टर दुनिया में पड़े हुए हैं, आप हमें चुन रहे हैं या दूसरे को, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। बताना मेरा काम है, सही सलाह देना काम है, ये फेथ की बात है। तो आज आज यदि यदि नाइन एट का जो नंबर दिया यदि नहीं लगा तो दूसरा नंबर भी आप नोट कर लीजिए, seven zero seven double zero triple three four two, यानी सत्तर सात सौ तीन सौ तैंतीस बयालीस पर आप संपर्क करके राय ले सकते हैं। तो आज के खास वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।